जैनली मनाई गई थी, मेजर ध्यान चल्चल्च, इनको हौकी का जादूगर बोलते हैं, उन्ही के बारे में मैं एक स्टोरी आप लोगों को बताना चाहता हूँ, उनकी स्टोरी सुनिएगा तो आपको बहुत ही प्रेड़ना मिलेगी, उनकी स्टोरी है कि ओलम्टिक केम्स, में भारत में उन्निस सो अटाइस में गोल्ड जीता और 1932 के उलम्टिक में गोल्ड जीता, 1936 का उलम्टिक जर्मनी में हो रहा था, जर्मनी में जब उलम्टिक केम्स हो रहे थे, तो इंडिया वहां की एक छोटी सी टीम से हौकी का अपना मैच हार गे, तो ये लगा कि लेकिन जैसे तैसे करके भारत होकी के फाइनल में मौचा, मेजर ध्यान चंथी बलोगा था, लेकिन फाइनल से एक तिन पहले ही मेजर ध्यान चंथी तो होकी की स्टिक लगे, होकी केल लाए होगे, तो किसी साथी ने ऐसे करके सौट मारा होगा को उनके मातिये पे लगे, कून निकल आया अगले दिन ओलोंपिक का फाइनल था अब इंपोर्टेंट मैस था तो मेजर ध्यांचन ने पट्टी बांदी उसके बाद वो फील्ड पर नंगे पैर उत्रे यानि जूते उतार दिये आप ये से जूते इसलिए उतार दिये अगर वो जूते पहन के खेलते त पर चोड़ती और जर्मनी को आठ एक से हराया और जर्मनी को जर्मनी की जमीन पर हराया और हारत को तीसरी बार उन्हें गोल्ड मेडिल दिलवाया इसलिए उनको हम लोग हावकी का जादू पर दो है तो उनसे हमें इसी बियनी चाहिए कि कोई भी परस्तित हो और हार नहीं हानी जाए अगर पो अस समय हार मान जाते तेरे चोट लग कई है अब मैं खेल नहीं हाँगा लेकिन उन्हें हार नहीं मानी और हारत हो तो लोड़ है तिलवारीगें हो इस इस फरकार के हमारे इसमें महांगोग है वो ऐसे इसमाद नहीं बनें कुछ ना कुछ उनके काम ऐसे रहें कि वो मात टैर्लु कि उनके जन्दित को आज भी याद करते है उनको भी याद करते हैं और बच्चों जैसा आप च्ञाँने आज है रहहा खृष्प लोग अपने तब हम लोगं अपने देशने कर दो वेकर दिखती दुछ नहीं हम लोग अपने सुरच शित्र हैं सहसे पी इत्मन आप लोग आपतीन है कि आपको को लिंगी चेह हो बार दीए से इनी ना